वेस्ट इंडीज के अगेंस्ट उनी के घर में टेस्ट और T20 सीरीज हराने के बाद अब साउत अफरेका पहुँच गई है आयरलेंड जहां उन्हें तीन वन डे इंटरनेशनल और तीन T20 मैचेस खेल ले हैं अब आप सभी को प्रोटीज की जीत पकी नजर आ रही होगी बट देखना ये है कि क्या आयरलेंड के पास ऐसे ब्लेयर्स हैं जो अपकमिंग कॉंटेस में फाइट दे सकते हैं लेट्स फाइंड आउट इनार अनालसिस आज के वीडियो में हम कवर करेंगे आयरलेंड वर्सेस साथ अफरिका के बीच होने वाले पहले ODI मैच को जो 11 जुलाई को दोपहर 37 बजे से खेला जाएगा अब मोरा मोटी बात ये है कि साथ अफरिकन टीम पिछली दो सीरीज जीत कर आई है तो वहीं आयरलेंड लास्ट आठ में से 6 ODIs साथी, अफगानिस्तान और नीदरलेंड जैसी टीम्स के अगेंस्ट हार चुकी है अब ICC World Cup Super League की लिस्ट में 10th position पर बैठी आयरलेंड की condition अच्छी तो नहीं है बट fortunately वो South Africa से आगे हैं जो इस लिस्ट में 13th यानी की लास्ट position पर विराजमान है खेर as usual analysis की शुरुआत करते हैं venue से भाई लोग series का पहला one day match खेला जाएगा the village Dublin में जहां chances of rain predicted हैं तो ऐसे में toss जीत कर पहले bowling choose करना better होगा बट प्लस venue के stats को देखें तो total 14 ODI matches यहां पर खेले जा चुके हैं जहां पहले batting करने वाली team 5 बार जीती है और run chase करने वाली team 9 बार जीती है तो even stats को consider करें तो captains runs chase करना पसंद कर सकते हैं average score first batting करने वाली team करा है 261 runs वहीं highest score रहा है 8 wicket per 377 runs by Sri Lanka और lowest score रहा है 10 wicket per 82 runs by Ireland दोस्तों Dublin का ये ground high scoring रहा है बट South Africa के world class balling attack को देखते हुए अगर Ireland पहले batting करता है तो शायद ये एक low scoring match हो सकता है अब बात South Africa की हुई है तो आईए ज़रा teams पर भी focus कर लेते हैं पहले बात करते हैं महमान South Africa की भाई पोलाड एंड कंपनी जैसी strong team के against series जीतने के बाद South Africa के लिए Ireland को हराना बेहत आसान होगा बट इसमें कोई दो राय नहीं की team में थोड़ी weaknesses भी है जहां तक बात balling की है तो कगीसो रबाड़ा एंडरिश नौर किया लुंगी एंगिडी और तबरेश शामजी का combination उमदा balling attack form करता है बट लुंगी एंगिडी पिछले कुछ matches में out of form नज़र आए है and this tool can be helpful team specially इस area में match one-sided करने का दम रखती है बल्ले बाजी की बात करें तो कुंटन डिकॉक as usual बैटिंग लाइनप को लीड करेंगे एडिन मार्करम विंडीज के अगेंस्ट काफी रन बटोरते दिखे थे so we expect the same from him प्लस डेविड मिलर की मौजूद की प्रोटीज का बैटिंग लाइनप strong करती है हाला की कप्तान बगुमा और हेंडिज प्लासेन की बल्ले बाजी उतनी convincing नहीं रही है अब रही बात Ireland की तो केविन ओब्राइन के जाने के बाद टीम में विलियम पोर्ट फील as an experienced player टीम को लीड करने वाले थे आइरिश स्कॉर्ड में Mr. Dependable का टाइटल अभी खाली है वैसे देखा जाए तो टीम में Andrew Balberny और Paul Sterling भी मौझूद है जो बैटिंग लाइनप को लीड करेंगे प्लस Harry Tector और Lorcan Tucker कुछ ऐसे प्लेयर्स हैं जो run score करने की काभिलियत रखते हैं बट South African Balling Attack के अगेंस्ट कितने कारगर साबित होंगे देखना दिल्चस्प होगा खेर वल्ले बाजी के साथ साथ टीम का Balling Attack भी कुछ खास नहीं है बट पर नाउ जोश्वा लिटिल, मार्क एडर और सीमी सेंग पर सारा दारोमदार रहता है चलिए अब जरा इनकी Probable Playing 11 पर भी नज़र टाल लेते हैं साथ अफरिका की ओर से खेल सकते हैं वहीं Ireland की ओर से ये मैच खेल सकते हैं तो दोस्तों ये था आइरलेंड और साथ अफरिका की बीच होने वाले फर्स्ट ओडियाई का प्री मैच अनालिसिस जहां नो डाउट साथ अफरिका वन साइडेड ये मैच जीच सकती है बड़ देखना है ये होगा कि क्या आइरलेंड अपने कुछ जुनिंदा प्लेयर्स के साथ इस मैच में वाइट देने के लिए तयार है आज की वीडियो में बस इतना ही फिर हाजर होंगे दोस्तों एक और अनलिसिस के साथ और क्रिकेट की तमाम अपडेट्स के साथ झाल